आई उस प्रॉल्म को सॉल करते हैं क्या कहता है The average of 3 consecutive odd numbers is 12 more than one third of the first of these numbers What is the last of 3 numbers क्या कहँरा है क्या क्या है हमें बता रहा हैं कि The average of 3 consecutive odd numbers का 12 12 जादा है 1 3rd of the first of these numbers पहले के 1 3rd से ठीक है तो बाकी हमें आगे question में क्या कहता है कि हमें बताना है कि last number इन तीनों number में से last number कौन सा होगा यह हमें question में पूछ रहा है कि जो तीन consecutive odd numbers होंगे वो क्या हो जाएंगे मालीज हम x से start करते हैं x सबसे smallest है तो second क्या हो जाएगा x plus 2 हो जाएगा और third क्या हो जाएगा x plus 4 हो जाएगा अगर हम इन तीन odd numbers का average निकालना चाहें तो कैसे निकाल सकते हैं average निकालने के लिए हमें सबसे पहले इसका sum find out करना होगा वो क्या हो जाएगा x x plus 2 plus x plus 4 और divide हो जाएगा यह number of observation से वो कितने हैं एक दो तीन तीन है ठीक है तो 3 से divide हो जाएगा ऊपर में add करेंगे तो 3 x plus 6 divided by 3 that is x plus 2 आएगा ठीक है question में हमें क्या कह रहा है कि जो जो first number है ये इसका one third ठीक इसका one third कितना है condition क्या कहता है कि average जो है वो 12 more than one third of the first of these number कितना ज्यादा है 12 ज्यादा है किस से average से average क्या निकल क्या आया है x plus 2 आया है यहां से आप क्या करेंगे इस equation से x की value find out कर लेंगे x की value find out कैसे करेंगे ये change हो जाएगा x ये 3 को हम इस side ले जाएगे तो ये x और plus 12 into 3 36 ये x इस side जाएगा तो ये 3 x हो जाएगा plus 6 ठीक है कितना हो जाएगा 3 x plus 6 3 x को इस side ले जाएगे तो ये 2 x हो जाएगा और ये 6 इस side आएगा तो कितना हो जाएगा 30 हो जाएगा it means x की value कितनी आएगी 30 by 2 that is equal to 15 ठीक है 15 हो जाएगा लेकिन question में हमने क्या पूछ रहा है x की value कितनी आगई 15 question में हमसे पूछ रहा है कि last number बताओ ये number के बारे में पूछ रहा है हुआ है